नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं सुरेंद्र सिंह आपका अपने चैनल Adroit Competitive Classes पे स्वागत करता हूं। कैसे हैं आप सभी? तो दोस्तों, आप सभी का भाई इंतज़ार ख़त्म हुआ। एमटीएस 2024 जो कि एक बहुत बम्पर वैकेंसी के साथ भाई इस बार आया हुआ है। तो इतनी भाई उम्मीद नहीं थी कि भाई इतनी सारी वैकेंसीज देखने को मिलेगी, पर भाई ये इस बार आपका सौभाग्य है कि भाई इतनी सारी वैकेंसी सरकार ने भाई इस बार दी है आप सब। तो बेहतरीन मौका है, इस मौके को भाई बिल्कुल भी नहीं गंवाना हमें, और प्रॉपर तमीज़ से एक डिसिप्लिन के साथ अपनी तैयारी हमें करनी है। तो रही बात भाई इस नोटिफिकेशन के बारे में कुछ सामान्य जानकारी की, कुछ कम डिटेल में चीज़ें हम डिस्कस करेंगे और कुछ बेसिक बातें होती हैं और कुछ सामान्य बातें होती हैं जो हमें पता होनी चाहिए। चलिए उनकी हम बात करते हैं, कैसे क्या कुछ इसमें पूछा जाएगा या फिर क्या जानकारी जो आपको होनी चाहिए और कौन सी गलतियाँ जो आपने नहीं करनी। तो सबसे पहले अगर आप देखें तो वैकेंसीज़ की बात करें तो भाई आप देख पा रहे हो 8326, जो कि अपने आप में भाई काफ़ी लगभग डबल के बराबर वैकेंसी आप देख पा रहे हैं इस बार। ऐसा ही आपका भाई सीजीएल में हुआ है, ऐसा ही आपका सीएच इसमें एमटीएस में हुआ है, सेम ऐसे ही आपका सीएचएसएल में हुआ था। लास्ट टाइम कंपैरिजन में सारी वैकेंसी 2024 में डबल कर दी गई है, यानी कि आपके सेलेक्ट होने के चांसेस भी क्या हो गए, डबल हो गए। यानी कि वो सारे स्टूडेंट जो भाई कट ऑफ के आसपास रह जाते थे उनके लिए तो एक बेहतरीन मौका है। ठीक है, चलिए अब देखिए ज़रा इसमें क्या कुछ है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें इसमें कि आपका जो नोटिफिकेशन आया है उसके अंदर आप अपना फॉर्म कब अप्लाई कर सकते हैं, तो 27 जून से लेकर 31 जुलाई तक आप अपने फॉर्म को फिल कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें लास्ट डेट क्या है, तो लास्ट डेट आपकी जो होगी वो 31 जुलाई 2024 रात के 11 बजे तक आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। उसके बाद भाई ऑनलाइन फीस पेमेंट की जो बात करें तो उसके लिए भाई आपको एक दिन का वक्त और मिलेगा, यानी कि 1 अगस्त 2024 सेम रात के 11 बजे तक आप भाई अपनी फ़ीस की पेमेंट कर सकते हैं। अब उसके बाद मान लीजिए कोई आपको भाई पता लगता है कि कुछ ऐसी चीज़ें जो आपसे गड़बड़ हो गई, गलतियां हो गई, तो एसएससी ने भाई उसे करेक्ट करने का भी वक्त दिया है 2 दिन, यानी कि 16 अगस्त और 17 अगस्त। इन 2 दिनों में आप भाई उस गलती को जाके करेक्ट कर सकते हैं। सेम ये भी वही है, रात के 11 बजे तक, मतलब 2 दिन का वक्त होगा आपके पास, 16 तारीख और 17 तारीख। एग्ज़ाम की बात करें तो अक्टूबर और नवंबर, यानी कि जस्ट आप कह सकते हैं सीजीएल के बाद ही आपका एमटीएस का एग्ज़ाम लिया जाएगा। यानी कि ज़्यादा अगर मैं मोटा-मोटा बात करूं तो लगभग आपके पास 3 से 3.5 महीने हैं जो एमटीएस के लिए, ठीक है। तो इतना वक्त है आपके पास। आज से आज भाई बात करें तो जुलाई स्टार्ट हो चुकी है, इसके बाद भाई आपके पास 3 से 3.5 महीने हैं प्रॉपर डिसिप्लिन के साथ तैयारी करने के लिए। ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं।
तो अगर हम बात करें तो भाई ये बड़े बड़े अंकों में मैंने लिखवा रखा है इतनी वैकेंसी है ताकि आपके दिमाग में छप जाए कि भाई हाँ इस बार अच्छी खासी वैकेंसीज आई हैं। और जनरली भाई वैकेंसीज थोड़ी बहुत बढ़ती ही हैं, अक्सर हमेशा देखा गया, ठीक है। तो इतनी है प्लस और भी हो सकती हैं, जब तक भाई आपका रिजल्ट वगैरह आएगा तो तब तक हो सकता है कि डिपार्टमेंट और भी वैकेंसी बढ़ा दे। एज लिमिट की अगर मैं बात करूं तो एज लिमिट इसमें भाई दो प्रकार की हैं, कौन-कौन सी? और एज लिमिट जो आपकी चेक की जाएगी सबसे पहले वो 1 अगस्त को, तो सभी बच्चे सुनिश्चित कर लें कि वो 1 अगस्त को ही अपनी एज चेक करनी है। यानी कि 18 से 25 साल का जो बच्चा है, जो स्टूडेंट है, वो भाई एमटीएस के लिए अप्लाई कर सकता है, ठीक है। एमटीएस के लिए अगर आप जा रहे हैं तो 18 से 25 की आपकी एज होनी चाहिए और एज आपने कब काउंट करनी है तो 1 अगस्त को काउंट करनी है, ठीक है। अगर मान लीजिए आप 18 से 27 की बात करें तो जो भी स्टूडेंट हवलदार पोस्ट के लिए अप्लाई करेगा उसके लिए भाई क्या है, 18 से 27 की एज मानी जाएगी, ठीक है। और कुछ पोस्ट ऐसी हैं जो एमटीएस की हैं जो कि अलग-अलग डिपार्टमेंट में उनमें भी कंसिडर की जाएगी, उसके लिए भाई अब लास्ट में हम देखते हैं। तो फिलहाल आपके पास दो एज कैटेगरी है, एक 18 से 25 जिनको क्या भाई एमटीएस बनना है, एमटीएस लगना है, और उन बच्चों के लिए जो हवलदार की पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उनके लिए 18 से 27 की एज होनी चाहिए। इंपॉर्टेंट चीज़ है भाई, आपने इस डेट को ही अपनी जो भी एज लिमिट है वो काउंट करनी है, और जो भी आपके पास सर्टिफिकेट वगैरह यानी कि suppose OBC certificate, SC certificate इस डेट से पहले का होना चाहिए, अन्यथा भाई आपके फॉर्म या फिर कल को डीवी में आपको बड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। फिर अब बात करते हैं एज रिलैक्सेशन। अब 1 अगस्त को तो हमें चेक करना है, लेकिन उसमें भाई अब कुछ कैटेगरी हैं जहाँ पे एज का फ़ायदा मिलता है। तो एज का फ़ायदा एस सी एस टी जो है उनको भाई 5 साल का, यानी कि मान लीजिए कि भाई आप एक तारीख को ही 27 साल के होते हैं तो भाई आप 5 साल और जोड़ें तो यानी कि आप 1 अगस्त को अगर 32 साल के हैं तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं बड़े आराम से। ओबीसी वाले जो भाई बंधु हैं उनके लिए 3 साल का छूट यहाँ पे मिला हुआ है। उसके बाद भाई जो फिजिकली चैलेंज है अनरिजर्व कैटेगरी है 10 साल है, और उसके बाद ओबीसी आते हैं तो 13 साल, एससी एसटी हैं तो 15 साल, ठीक है। ये उनके लिए जो भाई फिजिकली चैलेंज, ठीक है। और ये भाई एक्स सर्विस मैन के लिए है, ठीक है। तो जनरली हम बात करते हैं इन्हीं की, ठीक है। तो ये आपके सामने एज लिमिट है, बात समझ में आती है। अच्छा, उसके बाद अगर हम देखें तो असेंशियल क्वालिफिकेशन यानी कि भाई जो आपकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो क्या होनी चाहिए उसकी बात करते हैं। तो एक कैंडिडेट जो है वो भाई मैट्रिकुलेशन मतलब टेंथ पास होना चाहिए या टेंथ के बराबर कोई वैल्यू है रिकग्नाइज बोर्ड से होना चाहिए, तो वो दोनों कंसीडर किए जाएंगे आपके टेंथ के लिए बराबर।
और ध्यान रखना भाई ये वाली जो आपकी डेट है वो 1 अगस्त 2024 तक आपके पास आपकी टेंथ कंप्लीट हो जानी चाहिए, ठीक है। यानी कि एक आपके भाई क्या नाम है सर्टिफिकेट्स, यानी कि जो आपके पास जो टेंथ का सर्टिफिकेट होगा वो होना चाहिए, प्लस जो आपकी एज है वो 18 से ऊपर होनी चाहिए, और उसके बाद जो मैक्सिमम लिमिट है वो आपने देख ही ली। अब बात करते हैं अप्लाई कैसे करना है आपने। तो अप्लाई करने का सबसे पहला तरीका है वन टाइम रजिस्ट्रेशन। जो भी बच्चा बिल्कुल न्यू है, जो पहली बार फॉर्म भरने आ रहा है, तो उसे क्या करना होगा, वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना होता है, ठीक है। ये आप इस वेबसाइट पे आप जाएंगे तो आपके पास यहाँ पे आएगा वन टाइम रजिस्ट्रेशन का आएगा, जो भी टैब आएगा उस पर आपने क्लिक करना है। Then step by step जो भी चीज़ें वो पूछता जाएगा आपने उसमें फिल करते जाना है। Then आप एक तरीके से आपका अकाउंट बन जाएगा एसएससी के इस वेबसाइट पे, ठीक है। उसके बाद जब भी फॉर्म आते हैं अलग-अलग तो आप फॉर्म पे जाके अप्लाई करते हैं। यानी कि एक हो गया कि मेरा अकाउंट बन गया, फिर एक आ गया कि मैं किस फॉर्म के लिए अप्लाई करूँगा, तो दोनों चीज़ें अलग हैं। तो पहले आपने एक तरीके से अपना अकाउंट खोलना है जिसको हम बोलेंगे वन टाइम रजिस्ट्रेशन। उसके बाद अब इसमें क्या-क्या चीज़ें आपको चाहिए होंगी, तो सबसे पहले एक तो भाई आपके पास फ़ोन नंबर आपका होना चाहिए क्योंकि उस पर ओटीपी वगैरह आएगा, और दूसरी चीज़ आपके पास मेल आईडी होनी चाहिए और आधार कार्ड। कुल मिला के एक फ़ोन नंबर, एक आईडी और एक आपके पास अपना I card होना चाहिए। अगर आधार कार्ड नहीं है तो इनमें से कोई भी डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए। इतनी बात समझ में आती है। उसके बाद स्टेप नंबर दो की बात करें तो आपने अपना फॉर्म फिल करना होता है। स्टेप नंबर दो में आप जो भी फॉर्म अपना है वो अप्लाई कर रहे हो वो फिल करोगे, ठीक है। सपोज़ आपने ये कर दिया, अब नेक्स्ट टाइम पे सीजीएल का फॉर्म आया तो सीधा सीधा आपने अपना फॉर्म फिल करना है, ठीक है। सपोज़ अभी एमटीएस का है, आपने एमटीएस, अगली बार सीएचएसएल आएगा then CHSL, तो ये वन टाइम है। उसके बाद जब भी आप फॉर्म फिल करेंगे तो सिर्फ ये वाला पोर्शन आपने करना है। ओके है यहाँ तक की बात। आपने कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है अपलोड करते टाइम, जैसे कि आप फ़ोटो अपलोड कर रहे हैं तो फ़ोटो अपलोड करते टाइम आपने ध्यान रखना है कि फ़ोटो देख लो भाई बिल्कुल ऐसी होनी चाहिए आपकी, ठीक है। यानी कि आपकी आंखें, आपके कान, कंधे सब कुछ प्रॉपर विजिबल होने चाहिए, ठीक है। यानी कि आप इनमें से कोई भी फ़ोटो, जैसे कि भाई देखें तो ये काफ़ी क्रॉप की हुई है, ये देखें तो कैप डाले हुआ है, ये बात करें तो भाई ये आपके पास ब्लर है, ठीक है। ये इसमें इसके अंदर देखें तो कलर बहुत ज़्यादा है, ये बंदा स्पेक्स ज़्यादा एक्टर बन रहा है ये व्यक्ति, ये भाई स्पेक्ट अपने ये गोगल्स लगा के बैठा है, ये स्पेक्टिकल्स लगा के बैठा है, तो इस प्रकार की चीज़ ना हो। ये देखो बहुत छोटी फ़ोटो, ऐसी फ़ोटो अगर आपको दिखाई दे तो भाई आपका फॉर्म रिजेक्ट भी हो सकता है। तो ध्यान रखना कि सिर्फ इस प्रकार की फ़ोटो ही एक्सेप्टेबल है, अन्यथा बाकी को देख लो डेमो के तौर पे कि इस प्रकार की फ़ोटो आपके पास ना हो, ठीक है, वरना भाई फॉर्म आपका भाई वहीं से बहिष्कृत कर दिया जाएगा एसएससी द्वारा। लाइव फोटोग्राफ, यानी कि जो आपकी फ़ोटो आएंगी वो आपने लाइव होनी चाहिए, यानी कि ऑन the spot आपका कैमरा ऑन होगा उसी से आपने अपना फॉर्म उसी टाइम क्लिक करके अपलोड करना है। तो यानी कि आपने क्या क्या ध्यान रखना है कि सबसे पहले जब आप भाई फॉर्म फिल करेंगे तो वहाँ पे प्रॉपर लाइट होनी चाहिए ताकि आप अंधेरे में ना बैठे हों, ठीक है। प्रॉपर लाइट हो, कैमरा बिल्कुल आपके फेस पे होना चाहिए, इस चीज़ का ध्यान रखना है। बैकग्राउंड आपका प्लेन रखो तो अच्छी बात है। अब उसके बाद याद रखना <clears throat> कि जो कैंडिडेट है वो भाई कोई कैप ना पहने, मास्क ना पहने, कोई गूगल्स, स्पेक्टिकल्स ऐसी चीज़ या यूज़ ना करे। उसके बाद जो आपके पास फ़ोटो अपलोड होगी वो कौन से फॉर्मेट में होनी चाहिए, जेपीईजी या फिर जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। और साइज़ जो आपका होना चाहिए वो 10 से 20 केबी तक होना चाहिए। डायमेंशंस की बात करूं अगर मैं सिग्नेचर की तो भाई 4 सेंटीमीटर चौड़ाई और 2 सेंटीमीटर उसकी ऊंचाई होनी चाहिए। ये आपका क्या नाम है, डायमेंशंस होनी चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप किसी भी साइज़ का अपलोड कर सकते हो, ये साइज़ होना चाहिए तभी आप अपलोड कर पाएंगे, ठीक है। याद रखना, देखो इसने लिखा हुआ है अगर ब्लर फोटोग्राफ है, सिग्नेचर, ये सब रिजेक्ट कर देंगे वो। और फॉर्म रिजेक्ट होना भाई बहुत ज़्यादा ही आपके लिए ख़तरनाक हो सकता है, आपका एक अटेम्प्ट ख़राब होगा। एक अटेम्प्ट ख़राब मतलब आपका एक साल एक्सटेंड होता है सीधा। एक साल बाद तो आप एग्ज़ाम दोगे, फिर उसके भाई प्रोसेस की बात करें तो और 4-5 महीने लगा लो, तो इतना वक्त भाई आप गवा देते हो। ये बात समझ में आती है? क्लियर है यहाँ तक की बातें? कोई डाउट तो नहीं इसमें? आओ भाई आगे बढ़ो। फिर इसने क्या कहा, लास्ट डेट, लास्ट डेट की अगर हम बात करें तो क्या है, वो है 31 जुलाई। तो भाई कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट है, जैसे कि हमारे एज लिमिट कब चेक होगी, हमारा फॉर्म की लास्ट डेट क्या है, ठीक है। ये चीज़ें बहुत महत्वपूर्ण होती हैं क्योंकि इसके बाद तो आप कुछ कर ही नहीं सकते। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो फ़ीस भाई बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है, 100 रुपये मात्र आपकी फ़ीस रखी गई है। तो उसके अलावा जो विमेन है यानी कि औरतें हैं, एससी हैं, एसटी हैं, पीडब्ल्यूबीडी यानी कि भाई जिनको कुछ ना कुछ डिसेबिलिटी है, वो एक्स सर्विसमैन जिन्होंने भाई सेवा की है भारत की, तो उन सबको भाई फीस कैटेगरी से बाहर रखा गया है। सिर्फ बाकी जो रह गए वो पे करेंगे। अब कौन सी रह गई तो आप कह सकते हो जनरल वाले रह गए, ईडब्ल्यूएस रह गए, और उसके अलावा कौन से रह गए, ओबीसी वाले रह गए, ठीक है। तो इनको फ़ीस पे करनी है। फ़ीस की जो डेट है वो 1 अगस्त 2024, 31 जुलाई आपकी लास्ट डेट है फॉर्म फिल करने की, और पेमेंट की जो लास्ट डेट है वो 1 अगस्त है। एक दिन का वक्त और मिलता है आपको, ठीक है। करेक्शन की बात करें तो 16 अगस्त और 17 अगस्त को करेक्शन कर सकते हो। अब करेक्शन के लिए 2 दिन मिला है। बाई चांस आपने करेक्शन किया, करेक्शन के लिए आपको 200 रुपये का चार्ज पे करना होगा आपको पहली बार, ठीक है। बाई चांस आपको लगता है कि यार दोबारा से गलती रह गई तो फिर से 500 रुपये दोबारा देने होंगे आपने। अच्छा, क्या ये भाई उन्हीं को देना होगा जिन्होंने फ़ीस भरी होगी? नहीं नहीं, ये आपने उन सभी को पे करना है, अब वो चाहे किसी भी कैटेगरी में आते हैं, ठीक है। अब गर्ल्स हैं या फिर भाई उसके बाद ओबीसी हैं, एससी हैं, एसटी हैं, एक्स सर्विसमैन, सभी के लिए ये चार्जेबल है।
यानी कि पहली बार दो सौ रुपये आपके से लिए जाएंगे, अगली बार पाँच सौ लिए जाएंगे। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है एग्जामिनेशन। भाई आपका जो exam pattern है वो क्या होगा, तो काफ़ी सिंपल कर दिया गया। अगर हम देखें तो इसने कहा कि भाई दो सेशन में आपका टेस्ट लिया जाएगा, यानी कि सपोज आपने एंट्री की तो आपके पास दो सेशन होंगे, यानी कि सेशन वन यानी कि पहली बार जो स्क्रीन ओपन होगी उस पर क्या होगा, एक मैथ का सेक्शन एक रीजनिंग का सेक्शन आएगा और आपके पास 20-20 क्वेश्चन होंगे, एक क्वेश्चन तीन नंबर का होगा। टाइमिंग की बात करें तो 45 मिनट की टाइमिंग है, यानी कि पहली बार जो स्क्रीन ऑन होगी उसमें आपके सामने ये पोर्शन होगा और ये भाई 20-20 क्वेश्चन का पोर्शन होगा और 45 मिनट का टाइम मिलेगा। बिल्कुल सिंपल सी बात है, ठीक है। और सेशन टू जैसे आप ये सबमिट करते हैं तो सेशन टू ओपन होगा, जीए और इसमें भाई आपकी इंग्लिश आएगी। तो ये 25-25 क्वेश्चन होंगे, यानी कि आपका 75-75 नंबर का ये सेक्शन होगा। कुल मिला के डेढ़ सौ नंबर का ये पोर्शन और आपका 120 नंबर का ये पोर्शन। अब मज़े की बात सुनो, इसमें भाई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। किसमें? सेशन फर्स्ट में नेगेटिव मार्किंग नहीं होती, इस वाले पोर्शन में नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो आप चाहें तो भाई आपको जो लगे कि हाँ ये सवाल बच गए हैं, <clears throat> बुद्धि लगाने के बाद ही मान लीजिए सवाल बच गए, तो आप बड़े आराम से तुक्का भी मार सकते हैं। सेशन टू की अगर हम बात करें तो वहाँ पर नेगेटिव मार्किंग होगी एक नंबर की, यानी कि एक नंबर का मतलब जैसे आपने कोई सवाल गलत किया तो आपके वन मार्क्स कट हो जाएंगे। सही करोगे तो तीन नंबर दे देंगे और गलत करोगे तो एक नंबर <clears throat> cut कर लेंगे। बात समझ में आई आपको? दोनों के लिए पैंतालीस पैंतालीस मिनट का वक्त मिलेगा। कुल मिला के आप नब्बे मिनट एग्जाम हॉल में अपना एग्ज़ाम दे रहे होगे। पैंतालीस मिनट सेशन वन, पैंतालीस मिनट सेशन टू। सेशन वन आपका क्वालिफाइंग होगा, उसमें नेगेटिव मार्किंग भी नहीं होती, दूसरे वाले में मेरिट लगती है। अच्छा, बात करें भाई उसके बाद और क्या, तो जो एमटीएस है, एमटीएस की पोस्ट के लिए सिर्फ आपने अपना कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम देना है, लेकिन इसके अलावा जो पोस्ट है हवलदार के, उसके लिए आपने अपना फिजिकल एफिशिएंसी या फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट भी देना होगा। ये दो चीज़ें आपको इसमें देनी होंगी। आपका जो एग्ज़ाम होगा उसमें भाई कई सारी भाषाएं होंगी, हिंदी इंग्लिश तो भाई अक्सर होती हैं हर एग्ज़ाम में, उसके अलावा एंड तेरह जो है रीजनल लैंग्वेज है, ठीक है। तो ये तेरह जो लैंग्वेज है, भाषाएं हैं, इसमें भी आप अपना एग्ज़ाम दे सकते हैं, ठीक है। तो जो भी बच्चा जिस स्टेट से बिलोंग करता है अपने स्टेट के हिसाब से अपने लैंग्वेज को चूज़ कर सकता है, अपना एग्ज़ाम दे सकता है। तो ये भी बहुत अच्छी बात है। इन शॉर्ट अगर हम समराइज़ करें पूरे नोटिफिकेशन को तो भाई क्या क्या चीज़ है, तो लास्ट डेट जो है वो इकतीस जुलाई है, तो इंतज़ार मत करना लास्ट डेट का, पहले ही जाके अपना फॉर्म फिल कर देना। उसके बाद बात करें कि फ़ीस के लिए एक अगस्त यानी कि एक दिन का वक्त और मिलेगा। करेक्शन की डेट गलती हो जाए तो सत्रह और अठारह, सॉरी सोलह और सत्रह तारीख को करेक्शन कर सकते हो।
एग्ज़ाम कब होगा तो अक्टूबर नवंबर, यानी कि आप कह सकते हैं पंद्रह अक्टूबर के बाद आपका एग्ज़ाम शुरू हो सकने की पूरी संभावना है। अब बात करें एज लिमिट तो एमटीएस वालों के लिए अठारह से पच्चीस की एज होनी चाहिए और हवलदार पोस्ट के लिए अठारह से सत्ताईस, ठीक है। पहले नहीं होता था ये एमटीएस वाली पोस्ट में, इसे रिसेंटली जोड़ा गया, अभी दो तीन साल हुए। अच्छा, क्वालिफिकेशन की बात करें तो सिर्फ टेंथ पास होना चाहिए बच्चा, कोई बहुत ज़्यादा हायर क्वालिफिकेशन नहीं मांगी। पर इसका मतलब ये नहीं कि आपका एग्ज़ाम का लेवल बहुत कम आएगा, एग्ज़ाम आपका अच्छा खासा ही आएगा, पढ़ने वाले बच्चे ही पास होंगे, ठीक है ना। उसके बाद बात करें फ़ीस की, तो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस को सौ रुपये की फ़ीस पे करनी है। इसके अलावा सबके माफ़ हैं, यानी कि गर्ल्स कैटेगरी के लिए एग्जाम्प्ट है और S C S T E ex serviceman सब के लिए ये भाई माफ़ है। तो आप सिंपल सी भाषा में याद रखो कि भाई फ़ीस किन की लगेगी, बॉयज़ की, और बॉयज़ भी कौन से, जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस, उनके सौ रुपये लगेंगे। आपका एग्ज़ाम कैसा होगा, ऑनलाइन होगा, ठीक है। तो थोड़ी सी कंप्यूटर पे भाई अपने प्रैक्टिस भी करनी है अच्छे से, ठीक है, मॉक टेस्ट वगैरह लगाने हैं ताकि आप इसे तमीज़ से हैंडल कर पाओ, क्योंकि सवाल भाई पेपर पे सोल्व करना एक अलग बात है और जब स्क्रीन पे देख के हम सोल्व करते हैं तो एक अलग बात होती है। दोनों कहानियाँ अलग-अलग हैं, तो दोनों के अनुरूप आपने अपने आप को ढालना होगा, ठीक है। तो ये थे भाई नोटिफिकेशन की भाई आपकी पूर्ण जानकारी। उम्मीद है भाई आपके सारे डाउट इसमें अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। फॉर्म फिल करते समय कोई दिक्कत नहीं आएगी अगर आपने नोटिफिकेशन पूरा ये वीडियो देखी है तो। भाई हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं और जल्द से भाई अपनी तैयारी शुरू करो। एक अच्छा सा टाइम टेबल बनाइए, एक अच्छी सी लाइब्रेरी ज्वाइन कीजिए और भाई बस पढ़ना शुरू कीजिए। कोई शॉर्ट ट्रिक वगैरह कुछ नहीं है कि भाई ऐसे करना है वैसे करना है। आपको अपनी किताबें क्लियर होनी चाहिए, अपना सिलेबस क्लियर होना चाहिए और बस आपने वो कंप्लीट करना है। बस जिसको ये साधारण सी बात समझ में आ गई, बस आपका काम बन गया, ठीक है। कोई आपको भाई दुनिया भर के ये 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 इसने ये कहा उसने ऐसा कहा, कोई आवश्यकता नहीं है। बस आप अपने कंटेंट पे फोकस कर लो कि भाई मुझे ये किताबें पूरी करनी है, इसके अलावा कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक है। कहते हैं ना कि अगर आपकी प्लानिंग थोड़ी बहुत वीक रह गई तो चल जाएगा, लेकिन आपकी इम्प्लीमेंटेशन काफ़ी स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, ठीक है। तो प्लानिंग अगर डाउन चली जाए कोई बात नहीं, इम्प्लीमेंटेशन अच्छा है तो भाई आपका काम डेफिनेटली बन जाएगा, ठीक है। तो हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। तो प्यारे बच्चों जल्द से जल्द जुड़ जाएं और आपकी जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और ऐसी अपडेट के साथ अपडेट के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। Thank you very much.